एक बड़ी प्यारी धुन है अच्चुतम के सवं दामुधर माधवं राम नारायनं जानिकी बल्लभं बहुसे भटों के दिल में एक ख्याल आता है कि क्या भी हमारी मुलाकात के सवं से हो हमें माधवं का दर्शन हो लेकिन हमारे वेपुरान सास्तर कहते हैं कि जब तक इनसान के भजन पूरे नहीं होते इनसान अच्छे-च्छे कर्म नहीं करता जनम पर जनम लेकर अच्छे-च्छे धर्म नहीं करता उसकी मुलाकात के सवं से नहीं होती मैंने ये पहले धुन गाई है और इस भजन में मैंने ये समझाया कि अगर नित्य करम से कोई भी इंसान एक करम करे तो उसके भजन पूरे हो सकते हैं उसको दूसरा जनम नहीं मिलेगा वो सबसे अच्छा करम है सबसे उच्छा धर्म है पहले ये धुन सुनिए और उसके बाद आप ये सुनिए कि वो कौन सा करम है जिसके करने से आपको माधवम मिले आपको केसवम मिले राम नारायनम जान की बल्लभं अक्षुतं के स्वं किष्ण दामोदरं राम नारायनम जान की बल्लभं लाम नाराय डम जादे की वल लवं करना चाहे अगर सावरे से मीलन कर पिता को नामन छुले मा के चरन अच्यूतम के सिवं किष्ण दामो दरम राम नाराय डम जान की वल लवं पूरे हो जाएंगे सावरे के भजन कर पिता को नामन छुले मा के चरन अच्यूतम के सिवं किष्ण दामो दरम राम नाराय डम जान की वल लवं राम नाराय डम जान की वल लवं दूसरा तुमको फिर ना मिलेगा जान की वल लवं कर पिता को नामन छुले मा के चरन अच्यूतम के सिवं किष्ण दामो दरम राम नाराय डम जान की वल लवं राम नाराय डम जान की वल लवं करना चाहे अगर सबसे उचा धरम कर पिता को नामन छुले मा के चरन अच्यूतम के सिवं किष्ण दामो दरम राम नाराय डम जान की वल लवं राम नाराय डम जान की वल लवं जग में बनवारी ये सबसे अच्छा की वल लवं कर पिता को नामन छुले मा के चरन अच्यूतम के सिवं किष्ण दामो दरम राम नाराय डम जान की वल लवं